हलो दोस्तों यह है आपका ओल न्यू ट्वेंटी ट्वेंटी ट्री असोग लिलेंड दोस्ट प्लस और यह है दोस्तों इस गाड़ी की की दो आपको नॉर्मल की मिल जाती है इस दोस्ट प्लस में और दोस्तों आज हम जानेंगे दोस्ट प्लस के बारे में इस गाड़ी की ओन रोड कीमत के बारे में यह गाड़ी आपको कितने में मिल जाती है साथ मैं loading area के बारे में इस गाड़ी के एंटिरियर के बारे में engine के बारे में, mileage के बारे में सारी information आपको इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगी वीडियो को end तक देखते रहें दोस्तो और दोस्तो आपको बता दूं यह है दोस प्लस का LS variant और दोस्तों यह है इसके हेलो जैन हेडलेंब टर्न एंडिकेटर के साथ और बीच में मिल जाता है आपको असोगली लेंड का लोगो और उपर असोगली लेंड की बेजिंग मिल जाती है और बीच में दोस्तों रेपलेक्टर टेप मिलेगा आपको और दोस्तो इसमें मिलेगा आपको ब्लेक कलर का बंपर बीच में अपनी नमबर प्लेट लगवा सकते हो आप और दोस्तो इसमें आपको कापी बड़ी बिंचील मिल जाती है और दोस्तों आप इस गाड़ी के बारे में या अन्य किसी भी गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं तो ये है सोरूम का एड्रेस एंड कॉन्टेक नमबर और दोस्तों आप जानकारी जरूर करें और दोस्तों दोस प्लस में आपको डुल बाई पर मिलेंगे डुल बॉसर के साथ और साइड में दोस्तों आपको मिल जाता है फिंडर पे टर्न इंडिकेटर छोटा सा और ये है इसके कापी बड़े O-RBM और दोस्तों डॉर हैंडल आपको बलेक कलर में मिल जाते हैं और अगर बात करें दोस्तो इस गाड़ी के टायर साइज की तो आपको बता दूँ इसमें मिलते हैं आपको 195R 15 इंच के टायर मिलेंगे आपको और दोस्तो फ्रेंट में आपको लीव स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाते हैं यानि कमानी पट्टे और दोस्तो आगे आपको मिलता है इसका इंजन ड्राइवर सीट के नीचे आपको इस गाड़ी का इंजन मिल जाता है और दोस्तो साइड में आपको मिल जाती है इस गाड़ी की बैटरी जो है एक साइड की बैटरी दोस्तो और पीछे भी आपको मिलते हैं लीव इस्प्रिंग सस्पेंशन कमानी पट्टे और यह है दोस्तो इसका एकजोस पाइप और यह टायर के उपर आपको बलेक कलर के मटगार मिल जाते हैं दोस्तो जिससे जंग नहीं लगती और यह है दोस्तो इसका लोडिंग एरिया एक बात बता दूँ आपको पीछे की साइड थोड़ी सी जगे की कमी है दोस्तो पीछे आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और पीछे इसकी स्टेपनी भी आपको मिल जाती है दोस्तो और यह है दोस्तो इसका air intake pipe और यह है दोस्तो बिंडो जो अंदर से लोग हो जाती है कापी बड़ा को loading area मिलेगा आपको इसमें जिसमें अपना सामान easily आप carry कर सकते हो और दोस्तो यह दोस्त प्लस LS की बेजिंग मिलेगी आपको क्रोंट फिनिस में और दोस्तो कोड राइवर साइड आपको मिलता है इसका fuel tank और यह दोस्तो साइड का complete lock दोस प्लस के LS बेरियंट का और दोस्तो इसमें आपको 3 सिलंडर 1.5 लीटर का BH6 डीजल एंजन मिलेगा जिसकी पावर है 80 BHP की इन टॉर्क है दोस्तो 195 नूटन मीटर का इसमें आपको fuel tank capacity मिलती है दोस्तो 40 लीटर की इसमें आपको 40 लीटर का डीजल टेंक मिल जाता है और दोस्तो इस गाड़ी का wheelbase है 2510 mm का और GBW यानि की gross vehicle waiter 205 kg का और दोस्तो इसकी loading area की बात करें तो आपको 8.5 फिट लंबी मिलेगी और चोड़ी मिलेगी 5.5 फिट की चले दोस्तो एंटीर के तरफ चलते हैं और यह दोस्तो इसका driver door यहां से आप lock and unlock कर सकते हो इधर आपको grab handle and window को up down करने के लिए and lock gate को open करने के लिए और यह हैं दोस्तो इसकी seat driver seat काफी बढ़िया मिलेगी आपको और इधर आपको मिलती है tear pressure information मिल जाती है दोस्तो काफी सांदार आपको seat मिल जाती है दोस्तो दोस्त प्लस में बैक साइड में आपको window मिलती है दोस्तो जिसको आप अंदर से lock कर सकते हो driver and co driver के लिए seat belt मिल जाती है और यह हैं दोस्तो इसके pedal और दोस्तो driver and co driver seat आपको मिलती है काफी सांदार काफी space मिलेगा आपको केविन में और driver and co driver seat के पीछे भी आपको space मिल जाती है थोड़ी थोड़ी यह दोस्तो इसका IRBM दोनो साइड आपको ग्रेव एंडेल मिलेंगे और LED आपको केविन लाइट मिल जाती है यह दोस्तो इसका हैंड ब्रेक और दोस्तो दोस्त प्लस में मिलेगा आपको five speed manual gearbox बीच में आप अपने music system को install कर सकते हो और और लोकेवल आपको मिल जाता है इसमें glove box दोस्तो इसमें आपको power string मिलेगा इसमें तीन बेरियंट मिलते हैं आपको LE, LS, LX यह mobile holder मिल जाएगा आपको और दोस्तो LS variant और LX variant में दोनों में आपको power string मिल जाता है और यह दोस्तो इसका digital instrument cluster जो show करेगा आपको digitally speed, fuel के बारे में बताएगा, battery के बारे में बताएगा odometer, trip meter और सारी information आपको इस display में मिल जाएगी दोस्तो इदर आपको light के control मिल जाते हैं इदर आपको biper के control मिल जाते हैं दोनों side आपको gray window मिलेंगे दोस्तो diver side आपको sun visor मिल जाता है दोस्त प्लस में जो की code driver side नहीं मिलेगा दोस्त प्लस के LX variant में आपको ACB मिल जाती है दोस्तो और काफी सांदार आपको dashboard मिल जाता है दोस्त प्लस का काफी space मिलेगी दोस्तो इस cabin में और अब बात करेंगे on road कीमत की तो आपको बता दूं असोग लिलेंट दोस्त प्लस में आपको तीन वेरियंट मिलते हैं LE, LS, LX और यह दोस्तो इसमें आपको पावर रेस्टिंग मिल जाती है लेकिन AC नहीं मिलेगी AC आपको सिर्फ LX बेरियंट में ही मिलती है दोस्तो और on road कीमत की बात करें तो यह बेरियंट आपको 9,20,000 रुपे में on road मिल जाता है और यह ता आज का वीडियो वीडियो पसंद आये हो तो like जरूर करें थैंक्यू दोस्तो